नमस्कार साथियों, आशा की बगिया चैनल में आपका स्वागत है। साथियों, आज बात करेंगे ऋषि गृह वाटिका की शुरुआत कैसे करनी चाहिए। ऐसे तो साथियों आप मेरे वीडियो में सारे प्रयोग देखते ही रहते हैं, लेकिन आज की वीडियो में ऋषि वाटिका की पूरी जानकारी देने की कोशिश रहेगी। जैसे गमले कैसे लेने हैं, बीजों का चुनाव कैसे करना है, बीज कैसे बोने चाहिए आदि ढेरों सारी जानकारी आज की वीडियो में रहेगी। तो साथियों, आज का वीडियो बहुत महत्वपूर्ण वीडियो है। अगर आप किसान हैं तो वीडियो को ज़रूर देखें, क्योंकि मेरा मानना है Rishi kheti का अनुभव छोटे एरिया में कर लेना चाहिए ताकि बड़े नुकसान से बचा जा सके। मैं Asha Chaudhary, Nagaur, राजस्थान से। साथियों, मैं एक साधारण गृहिणी हूँ। अपने व्यस्ततम जीवन से अति परिश्रम से वीडियो बनाती हूँ। वीडियो को आप पसंद भी करते हैं, जिससे मेरा उत्साह वर्धन होता है। अतः आपसे विनम्र निवेदन है, वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें। चलिए अब बात करते हैं ऋषि गृह वाटिका की। तो साथियों, सबसे पहले तो हमें प्रकृति के प्रति श्रद्धा भाव होना जरूरी है। जितना हम श्रद्धा भाव तुलसी जी के पौधे के लिए रखते हैं, उतना ही घास के एक तिनके के लिए होना चाहिए। जितना स्नेह भाव हम एक तितली के लिए रखते हैं, उतना ही स्नेह अन्य कीटों के लिए रखना चाहिए। प्रकृति किसी के साथ भेदभाव नहीं करती। प्रकृति में कोई छोटा या बड़ा नहीं होता है, सभी का समान महत्व होता है। तो मुद्दे पर आते हैं साथियों, Rishi kheti के जो सिद्धांत हैं, कमोवेश वही सिद्धांत ऋषि गृह वाटिका के हैं। Rishi kheti में जंगल का अनुसरण किया जाता है। जैसे जंगल में कोई जुताई करने नहीं जाता है तो हमें भी जुताई नहीं करनी चाहिए। जंगल में कोई खाद डालने नहीं जाता है तो हमें भी खाद नहीं डालनी चाहिए। जंगल में कोई कीटनाशकों का प्रयोग नहीं करता है तो हमें भी कीटनाशकों का प्रयोग नहीं करना चाहिए। जंगल में कोई निराई गुड़ाई करने नहीं जाता है तो हमें भी निराई गुड़ाई नहीं करनी चाहिए। जंगल में ज़मीन ढकी रहती है तो हमें भी ज़मीन को ढक कर रखना चाहिए। जो आवश्यक कार्य हैं वह हमें करने चाहिए। जैसे फसल में पानी देना आवश्यक कार्य है तो हमें पानी देना चाहिए। बीज बखेरना आवश्यक कार्य है तो बीज बखेरना चाहिए। फसल की देखभाल करना आवश्यक कार्य है तो फसल की देखभाल करनी चाहिए। तो साथियों, हमें गैर ज़रूरी कार्य नहीं करने हैं, जो जरूर ज़रूरी कार्य हैं वह हमें करने हैं।
अब बात करते हैं गमलों की। तो साथियों, ऋषि गृह वाटिका में गमले बड़े लेने होते हैं। एक गमले में पाँच से पंद्रह बीस पौधे आ जाएं, ऐसे गमले लेने होते हैं। गमलों की गहराई दो फीट होनी चाहिए ताकि साथ में फलदार पौधे भी लगाए जा सकें। बीज की अगर हम बात करें तो बीज देसी ही लेना है। हाइब्रिड बीज नपुंसक बीज है, यह ज़मीन को तो बंजर करता ही है, हमारे पाचन तंत्र को भी नुकसान पहुंचाता है, जिससे अनेकों प्रकार के रोग पैदा होते हैं। हमारे पास स्वयं का देसी बीज बैंक होना चाहिए। इसके लिए बीज पकाकर रखने चाहिए। इन बीजों का ऋषि गृह वाटिका में लगातार प्रयोग करने से यह बहुत मजबूत बीज बन जाते हैं, क्योंकि यहाँ कुदरत के बनाए ये बीज होते हैं जिन्हें कोई साइंटिस्ट लेबोरेटरी नहीं बना सकती। परिस्थितियों के हिसाब से कुदरत स्वयं वैरायटी बनाती है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। ऋषि गृह वाटिका में बुवाई कैसे करनी चाहिए? तो इसके लिए बीज गोलियां यानी सीड बॉल बनाकर फेंकी जा सकती हैं। सीड बॉल कैसे बनाई जाती हैं इसका वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आज की वीडियो से रिलेटेड सभी महत्वपूर्ण वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। तो नर्सरी बनाकर भी बीज बोए जा सकते हैं। इसके अलावा हाथ से भी बीज बोए जा सकते हैं। इसमें एक ही बात का ध्यान रखना है, ज़मीन को कम से कम डिस्टर्ब करना है। उतनी ही ज़मीन खोदनी है जितनी ज़मीन में बीज आ जाएं, क्योंकि ज़मीन खोदने या जोतने से ज़मीन की आधी ताकत नष्ट हो जाती है। फिर हम धरती को माता कहते हैं, तो कोई अपनी माता को नोचता खसोटता नहीं है। अब बात करते हैं सबसे महत्वपूर्ण मुद्दे पर, बीजों को किस तरीके से बोएं। तो Rishi kheti में मिश्रित फसल का महत्वपूर्ण स्थान है। मिश्रित फसल के बिना Rishi kheti की कल्पना भी नहीं की जा सकती है। मिश्रित बीज बोने से जमीन के अंदर व बाहर बायोडाइवर्सिटी बनती है। बायोडाइवर्सिटी यानी कि जैव विविधता। Rishi kheti में जैव विविधता का भी बहुत महत्वपूर्ण स्थान है। इसके बिना Rishi kheti का कोई अस्तित्व नहीं। जैव विविधता से ही हमारा भोजन उच्च गुणवत्ता वाला बनता है। तो हमें मिश्रित बीज बोने चाहिए। जैसे एक गमले में सहजन लगा दिया, वहीं पर बैंगन लगा दिया, बैंगन के पास टमाटर लगा दिया, टमाटर के पास हल्दी लगा दी, और हल्दी के पास में मिर्च, मिर्च के पास करेला, जो कि सहजन पर चढ़ाया जा सकता है। कहने का मतलब है ज़मीन खाली नहीं छोड़नी है, जहाँ जैसी सुविधा मिले वैसे पौधे लगा देने चाहिए और बदल बदल कर भिन्न भिन्न प्रकार के पौधे वहाँ लगाने चाहिए। कुछ पौधे छांव में उगना पसंद करते हैं, तो इसके लिए अलग ज़मीन या गमला तैयार करें। ऊपर फलदार पौधा लगा दें, नीचे छांव वाले पौधे लगा दें, जैसे हल्दी, अदरक, सूरन, जिसे जिमीकंद भी कहते हैं। इन्हीं फलदार पौधों पर बेल चढ़ा सकते हैं, जैसे सेमफली, तोरई आदि। बीच बीच में नाइट्रोजन फिक्सिंग पौधे भी लगा दें, जैसे करेला, बीन्स, अरहर, मूंग आदि। इसके अलावा बीच बीच में खस लगा दें, जिसे बेटीवर भी कहा जाता है। इसकी सुबह से लेकर शाम तक चर्चा की जाए तो भी कम है। यह ज़मीन को अंदर से और बाहर से अच्छी करती है और आपके स्वास्थ्य को भी यह अच्छा बनाती है। यह ज़मीन के अंदर पौधों को पोषक तत्व उपलब्ध कराती है, ज़मीन में नमी बनाए रखती है, फंगस को ख़त्म करती है, बाहर कीड़ों को नहीं आने देती, ऑक्सीजन की मात्रा बढ़ाती है। अगर खस वाला पानी पिया जाए तो यह यह बॉडी को अल्कलाइन बनाता है। तो साथियों, ऋषि गृह वाटिका की यह मुख्य बातें थीं। उम्मीद करती हूँ आज की वीडियो में दी गई जानकारी से आप संतुष्ट होंगे। आपके कोई सुझाव प्रश्न हो तो कृपया कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करें, वीडियो लाइक करें। नमस्कार, धन्यवाद।